हेलो दोस्तों, मैं doctor Animesh, MS general surgeon. दोस्तों, इस video में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, इसलिए इस video को पूरा ज़रूर देखें और हो सकता है तो शेयर भी करें ताकि सभी को जानकारी मिल जाए। दोस्तों, ministry of health and family welfare की गाइडलाइन आ चुकी है और उन्होंने चार पांच इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात बताया है जो इस video में मैं आपको क्लियरली एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहली बात उन्होंने ये बोली है कि जिन लोगों को coronavirus का इन्फेक्शन हो चुका है और ठीक हो चुके हैं वो coronavirus की vaccine लेने में जल्दीबाजी ना करें। वो coronavirus की vaccine, चाहे वो covaxin हो चाहे covishield हो, तीन महीने के बाद ही लें। अगर आपको coronavirus का इन्फेक्शन हो गया है और आप ठीक हो चुके हैं तो vaccine तीन महीने के बाद ही लें। दोस्तों, दूसरी बात उन्होंने ये बोली है, जिन लोगों को coronavirus का इन्फेक्शन हो चुका है, जो लोग हॉस्पिटल में एडमिट थे और जिनको मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ लगाई गई थी या फिर प्लाज्मा थेरेपी दी गई थी, उन लोगों को भी vaccine लेने में जल्दीबाजी नहीं करनी है। उन लोगों को भी vaccine ठीक होने के तीन महीने के बाद ही लेना है। तो मतलब अगर आपको coronavirus का इन्फेक्शन था तो भी आप तीन महीने के बाद लेंगे, अगर आपको मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ चली थी या फिर आपको प्लाज्मा थेरेपी दिया गया था तो भी आप तीन महीने के बाद ही vaccine लेंगे। दोस्तों, तीसरी बात उन्होंने ये बोली कि जिन लोगों को vaccine का पहला डोज लग गया है और उसके बाद coronavirus से संक्रमित हुए हैं तो दूसरा डोज तीन महीने के बाद ही लें। दोस्तों, ये तीन महीने का क्या चक्कर है मैं आने वाले वीडियोस में आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ऐसा उन्होंने क्यों बोला है, तीन महीने का टाइम क्यों बढ़ाया है। पहले वो बोल रहे थे कि इन्फेक्शन ठीक होने के पंद्रह दिन बाद ले सकते हैं, अब वो बोल रहे हैं कि तीन महीने बाद लेना है। तो इसको साइंटिफिकली ये कैसे सही है मैं आने वाले वीडियोज़ में आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो तीसरी चीज़ ये कि अगर आपको पहला डोज लग गया है, चाहे covaxin हो चाहे covishield हो, और coronavirus का इन्फेक्शन हो जाता है तो दूसरा डोज ठीक होने के तीन महीने बाद लेना है। और चौथी बात उन्होंने ये बोली है कि जो लोग हॉस्पिटल में किसी और बीमारी के कारण एडमिट थे, किसी को सीरियस इलनेस था, किसी को कोई और बीमारी थी जिसकी वजह से हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा या आईसीयू में एडमिट होना पड़ा, तो वो भी coronavirus की vaccine लेने में जल्दीबाजी ना करें। वो एक दो महीने बाद, वो ठीक होने के एक दो महीने बाद vaccine ले सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा एक और उन्होंने अच्छी बात बताई है कि जो लैक्टेटिंग मदर्स हैं, मतलब जो माँ बच्चों को दूध पिला रही हैं, वो भी coronavirus की vaccine ले सकती हैं। अभी तक ये guidelines जारी नहीं हुई थी, लैक्टेटिंग मदर्स को vaccine अलाउड नहीं था, लेकिन अब guidelines आ गई है, लैक्टेटिंग मदर्स vaccine ले सकती हैं। तो दोस्तों, इस video में जानकारी बहुत अहम है, आप चाहे तो शेयर कर सकते हैं ताकि आपके फ्रेंड्स और फैमिलीज़ को इन्फॉर्मेशन ये मिल जाए। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हैं ताकि आपको हेल्थ इन्फॉर्मेशन और भी इसी तरह मिलती रहे। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टेक केयर।